हेलो आव्रीवन मैं हूँ नवी और स्वागत करता हूं का इजी सक्सेस कोचिंग क्लासेस में आज हम वर्ग एक उच्छे माध्यमिक शिक्षक भर्धी परिक्षा मध्यप्लेश का कुछ दिन पहले नोटी क्वेशन आया है उसकी डीटेल्स और सिलेबस को आज डिसकस करने व है जिसकी exams और कुछ महतुपुण adapts क्यों सब्सक्राइब जो भी महतुपुण adapts आई हैं उने पर रिसकस करने वाले हैं तो पहले बात करते हैं कि उच्छे माध्यमिक सब्सक्राश पातरता परिक्षा इस बार यह पातरता परिक्षा के रुप में आयेे पिशली बार के कुछ pattern में changes किया गया है कुछ नई बाते जो आपको धियान रखनी है उन्हें आपको जिन जिन चीजों पर कुछ अपडेट्स आए हैं उन चीजों को आपको खासा धियान रखना है तो start करते हैं इसे मत्रदेश सिक्षक पाते था परिक्षा 2023 कि स्क्षणिक युग्यता अगर सबसे प्रारमिक बात करें स्क्षणिक युग्यता की तो यहां पर जो प्राचीन या पहले इससे पहले जो एक्जाम्स हुई है उनमें जो स्क्षणिक युग्यता थी उनमें कोई खास बतलाव नही वहा है सम्मध्धित विशय में इस्नात्कोंत्तर के उपादी होनी चाहिए द्विटिय श्रणी में नियुंतम सेकंड डिविजन होना चाहिए और B.A. या उसके संकक्ष के उपादी होनी चाहिए बिचलवफ एज़ूकेशन आपके पास B.A. या उसके संकक्ष के अगर उप करना है देखिए आपर उच्छे माध्यमिक शिक्षक भरती परिक्षा में स्टेस्टी ओबीसी दिव्यंग और आर्थी ग्रूप से कमजोड एव्योस में 50% नियुनतम आपको अंक परसेंट लाने हैं नियुनतम जो पात्रता परिक्षा के लिए अर्था रहेगी वह 50% 50% ला रखा गया है देखिए यहां पर दे रखा है और इसके अलावा मध्यपदेश के ही चात्रों को यह मिलेगा इसके जो अधर राज्य के या अधर स्टेट के चात्र है उन्हें जनरल केटिगरी में ही रखा गया है मतलब उने 60% क्राइटिरिया के साथ ही क्वालिफाई करना पड़ेगा यह पात्रता परिक्षा में क्वालीफाई क्राइटिरिया दे रखा है जो आपको सेकेड एक्जाम के लिए क्वालीफाई होने के लिए अनिवार दे रखा है तो जो अनिवारी क्राइटिरिया वह है 50% से कमजोर EWS के लिए 50% मिन्स आपका 150 का पेपर है तो तो 90 मांक्स आपको 150 मैंसल आने हैं तो आप क्वालिफाई हो पातरता परिक्षा में ठीक है आगे बढ़ते हैं कि अगर बात करें किस तरीके की डेट्स आई है और किस तरीकी का पेटर्न पेपर को लेकर रखा गया है इसमसे पहले कि प्रारंबिक आविधन फॉर्वरगरिक के 12 जनवरी से स्टाड़ हो जाएंगे चुन्तिम दिथी है 27 जन्वरी की 27 तरीक तक आव आविधन कर पाओगे संसुदन की डेट रखिए 12 जन्वरी से एक फर्वरी तक और इसमें एक्जाम की डेट दिनांग फिक्स हो चुकिए एक मार्च से डेट एक्जाम प्रारम्ब हो जाएगी तो एक मार्च 2023 से एक्जाम प्रारम्ब हैं ठीक है अगे बढ़ते हैं कि इसके बाद बात करें अगर है तो एक्जाम की एक मार्च डेट है इसके बाद एक मार्च को दो पालियों में एक्जाम होगी यहां दे रखाए फर्स्टोख सेकंड्स दोनों का टाइमिंग भी दे रखा इस तरके का पूरा नॉटिक्रिशन में डीटेल्स दी हुई है पेपर की आविदन करने के लिए अभ्यार्थ्य के लिए प्रस्ण पत्र के लिए पांच रुपे चार्ज रहेगा जो अनारक्षे थे जन्रल में अधर के लिए तो फिफ्टी रहेगा इसके लाव़े जो 50 रुपए और यहां पर तीन सु रुपए बन जाते हैं और यहां पर तीन सु रुपए बन जाते हैं तो इस तरीके से टोटल पेमेंट बता रखा हैं फॉर्म फिल करने के लिए चलिए आगे बढ़ते हैं कि आगजनें चलिभी होने तीन महुत्रपूंट पॉइंट्स जो आपको खासा ध्यान रखने देखी CEO के लिए तीन महुत्रपूंट पॉंट्स जो पुरानी एक्जाम से इसको अलग होते हैं पहली चीज तो आपको धियान रखना है कि यह पात्रता परिक्शा है पहले पा परिक्षा कहा गया है तो में अधुपूर पॉइंट्स क्या है देकि एक जन्वरी 2023 तक नियूंतम आयू 21 वर्स पूरी कर लिए पात्त परिक्षा के लिए पात्त रहाँ घल सकते इखते और प्तार्т परिक्षा आपने दें है और क्वालीफाय हो ठीक है जो परिक्षा लास्टाम होई थी और इसके बाद जो अभी होने वाली है जब भी होगी इन सबी में पात्र परिक्षा के वहले आपको एक बार ही देनी पड़ेगी उसके बाद आज दीweder पातत रहोगे वो दोनों ही apply करने के लिए ठीक है उन्हें अहरता प्राप्त है apply उनका किया जा सकता है फोम फील हो सकता है चलिए next आगे बढ़ते हैं अगर बात करें कुछ pattern की तो paper का pattern में भी कुछ बदलाव किये गए देखिए जो पहले 50 marks का pattern था वो अब 30 marks पे कर दिया गया है जिसमें अगर बात करें सामानी हंदी तो सामानी हंदी का जो रहेगा वो 8 questions रहेंगे ठीक है अंग्रेजी की बात करें तो 5 questions रहेंगे अगर हम समसाम आएक तारकीक आंसिक युग्यता मतलब इसमें जीके रिजनिंग आगया मेक्स के कुछ question और सामनी है जीके जो सामनी गयाने वागया तो 7 marks के रहेंगे और पेड़ोगोजी जो रहेगी शिक्ससास्तर वो 10 marks कर रहेंगे मतलब 10 number का टोटे मिला के आपके हो जाएंगे 30 marks तिस नंबरों का पुरा यह जो अधर पेटर्न होता है वो रहेगा इसके बाद जो 120 marks रहेंगे 150 में से इसका पूरा आपका subject रहेगा जिस भी subject में आपका PG हुआ है आप जिससे भी form फिल करते हो हिंदी है आपका अंग्रेजी है संस्क पैसी नंबर नहीं तो इसके अलावा कुछ मौत्रपश होंगे मैं आपको बताना जाता हूं इस पाटर्ता परिक्षा में माइनस मार्किंग रहेगी ठीक है पहले सिक्षगबरती परिक्षाओं में किसी में मािनस मा किँग नहीं रिखी गई ती इस बार पात्रता को qualify करने वालों के लिए सेकंड भरती एक्जाम होगी तो वह उसके लिए क्वालिफाय रहेंगे उसमें भरती नॉटिक्विशन में जो भी रूल आएंगे वह वही लोग पेपर दे पाएंगे या वही लोग उसके लिए क्वालिफाय माने जाएंगे जो असक्राइटरिया को को पूरा करते हैं पातरता परिक्षा को फुल्फिल करते हैं I hope आपको पूरी समझ में आई होगी ठीक है तो यहीं पर एंड करते हैं इसे आपका ठीक है यहीं पर इसे अंतिम विडाम देते हैं अगर कोई आपका कोश्चन हो डाउट हो तो आप इसे कमेंट के द्वारा मझे बताएं मैं आपको वहीं पर क्लियर करवा सकता हूं ठीक है थैंक्यू धन्यवाद